तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही हो गए। तो आप सभी का स्वागत है यहाँ पे एपिसोड नंबर फिफ्थ में। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही आप लोग नीचे comment भी कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे बहुत ज़्यादा ही मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप 40 comment करते हो तो आपके लिए अगली वीडियो जल्दी आएगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपके जो एपिसोड को। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम जो है यहाँ पे रोमबक को देख पाते हैं, जो यहाँ पे मैजिक का इस्तेमाल कर रहा होता है जो वुल्फ होते हैं उनके ऊपर। और वुल्फ को मारने के बाद रोमबक आगे आता है और ये यहाँ पे दो बंदों को पाता है जिनका बच्चा अभी भी जो है जिंदा है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हमें बैटल का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे डेमन किंग बोलती है कि मैंने तुम्हें जो है दो रास्ते दिए थे कि तुम यहाँ पे खुद को मार लो या फिर मैं तुमको मारूं। तभी जो बेजर्क होता है ये बोलता है लेकिन मैं यहाँ पे तीसरा रास्ता चूज करूंगा, और एकदम से डेमन किंग के ऊपर ही हमला हो जाता है। और यहाँ पे डेमन किंग उस तीर को पकड़ लेती है, लेकिन तीर के अंदर से बॉम्ब निकलता है और ब्लास्ट हो जाता है। जिसके बाद बजरक बोलते हैं कि मैं अब जो है एक डेमन किंग हूँ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे सभी जो बंदे होते हैं वो जो होते हैं फाइटिंग कर रहे होते हैं। बजर्क बोलते हैं कि सबको मारो, क्योंकि अब यहाँ पे जो डेमन आर्मी है वो मेरी होने वाली है। जिसके बाद बजर्क रे को बोलता है कि अगर तुम चाहो तो तुम सेवन्थ क्रॉप्स के कमांडर अभी बन सकते हो, लेकिन तुम्हें उसके लिए मेरे साथ काम करना पड़ेगा। तो बताओ क्या तुम मेरे साथ काम करने के लिए तैयार हो? तभी हम रे को देखते हैं जो यहाँ पे अपने जो मैजिक होता है उसका जो है इस्तेमाल करता है। तो यहाँ बजर्क बोलता है कि बातचीत का टाइम ख़त्म हुआ, और जिसके बाद ये लोग जो है यहाँ पे हमला करते हैं। तभी हम देखते कि एक सैनिक जो होता है रे के ऊपर हमला करता है, लेकिन रे जो होता है इसके हमलों से बड़े आराम से बच जाता है और ये जो होता है बचते हुए आगे जो है जा रहा होता है। और जिसके बाद जो रे होता है वो जो होता है फाइनली पहुंच जाता है बजर्क के पास, और ये जो होता है बजर्क को यहाँ पे पकड़ता है और एकदम से मैजिक का अप्लाई करता है, और हम देखते हैं कि बहुत तगड़ा जो धमाका होता है वो देखने को मिलता है।
है।
नेक्स्ट सीन में हम बजर्क की मुंडी को देख पाते हैं जो यहाँ पे आ जाती है, लेकिन तभी बजर्क की मुंडी हंसती है और कहती है कि तुम्हें क्या लगा ये सब खत्म हो गया। फिर हम देखते हैं कि बजर्क की जो बॉडी होती है वो अभी भी खड़ी होती है।
है।
बजर्क बोलते कि तुम चाहो या ना चाहो, यहाँ पे तुम्हें ये अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे जारी रखूंगा और तुम्हें पता नहीं क्या मेरी जो आर्मी है वो जो है अंधत आर्मी है, इसे जो है कोई भी नहीं मार सकता। यहीं पे हम देखते कि बजर्क की जो आर्मी होती है वो दोबारा से खड़ी हो जाती है और बजर्क की आर्मी रे के ऊपर हमला करने वाली होती है, लेकिन जो रे होता है वो अपने मैजिक का हमला करता है और यहाँ पे इनको जो है जलाता है, लेकिन जो आर्मी होती है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही होती। और यहाँ बजर्क बोलता है कि चाहे कुछ भी हो जाए, तुम्हारी पावर कितनी भी हो, लेकिन तुम यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते हो, तुम बस अपना जो मैजिक है वही जो है वेस्ट कर रहे हो। और जिसके बाद बजर्क की जो टीम होती है वो हमला करने वाली होती है रे के ऊपर। तभी जो रे होता है वो एकदम से यहाँ पे जो है मैजिक का अप्लाई करता है और इनको ख़त्म कर देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो टीना होती है वो आ जाती है और ये बोलती है क्या तुम लोग मेरा ही वेट कर रहे थे। और टीना अपने साथ यहाँ पे जो बहुत सारे बंदे होते हैं वो लेके आते हैं और जो सही लड़कियाँ होती है वो इन सभी को क्लियर कर देती हैं। टीना यहाँ पे रे को बोलती कि हमने बाहर से जो बंदे हैं उनको क्लियर कर दिया है। तभी डेमन किंग यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती कि मैं तुमको एक और चांस देती हूँ बजर्क, तुम्हें यहाँ पे जो रे है उससे जो है फाइटिंग करना है, अगर तुम जीत जाते हो तो मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं तुमको नहीं मारने वाली। तो बजर्क बहुत ज़्यादा ही खुश होता है और ये सीधा रे के ऊपर हमला करता है। यहाँ पे जो रे होता है वो शील्ड लगा के इसके हमलों से बच रहा होता है। फिर हम देखते कि रे इसके अंदर से अपना हमला पास कर देता है। अब ये दोनों ही अपने हमलों को आपस में जो है टकरा रहे होते हैं। तभी बजर्क बोलते हैं कि कितना भी तुम यहाँ पे कर लो लेकिन तुम ज़्यादा देर तक मुझे नहीं रोक पाओगे।
ते हैं।
जिसके बाद हम पास के सीन को देखते हैं जहाँ पे रे एक फूल को देख रहा होता है। तभी यहाँ पे जो रोमन होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि तुम क्या कर रहे हो, तो रे बोलता है कुछ भी नहीं। तो रोंग बंग बोलता है कि ठीक है चलो आज की ट्रेनिंग को स्टार्ट करते हैं।
नहीं।
जिसके बाद रे जो होता है यहाँ पे ट्रेनिंग को जो है कर रहा होता है।
ट्रेनिंग।
फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि रोमबक और रे बाहर होते हैं। तभी यहाँ पे रे पूछता है क्या कोई ऐसा मैजिक नहीं है जो यहाँ पे इस वाइट फूल को खिला सके।
मैं
तो यहाँ पे रोम्बस बोलते हैं कि हाँ एक मैजिक है जिसे वाइट मैजिक कहते हैं।
वाइट।
तो यहाँ पे रे बोलते हैं कि मुझे उस मैजिक को सीखना है। जिसके बाद रोम्बक बोलते हैं कि वो मैजिक बहुत ज़्यादा ही डिफ़िकल्ट है और उस सभी मैजिक से बहुत अलग है और यहाँ पे जो डेमन्स होते हैं वो जो होते हैं उस मैजिक से बहुत ज़्यादा डरते हैं और साथ ही अगर तुम्हारा दिल प्योर नहीं है तो तुम उस मैजिक को नहीं सीख सकते हो। लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हारा दिल इंसान का है, इसलिए तुम उस मैजिक को आराम से सीख सकते हो। लेकिन तुम्हें ध्यान रखना है कि यहाँ पे डेमन्स जो है इसे डरते हैं और तुम्हें डेमन्स को सपोर्ट करना है, इसलिए तुम यहाँ पे इसका जो है कोई दिखावा नहीं करोगे और जब जरूरत पड़ेगी तभी तुम इस मैजिक का जो है इस्तेमाल करोगे और किसी को पता नहीं होना चाहिए कि तुम्हें ये मैजिक आता है। तभी हम यहाँ पे रे को देख पाते हैं जो बोलता है कि तुम बहुत दूर आ चुके हो, तुम्हारे सैनिकों ने तुम्हारे लिए जो अपनी जान दी लेकिन तुमने उनके सेक्रीफाइस का कोई भी परवाह नहीं किया और साथ में अपने जो मास्टर हैं उनको भी जो है धोखा दिया, इसलिए मैं तुम्हें बिल्कुल भी माफ़ नहीं कर सकता हूँ।
इस
तभी डेमन बोलता है कि तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकते हो, आखिरकार तुम क्या कहना चाहते हो, आखिरकार तुम कर ही क्या लोगे। तो रे बोलते कि मैं यहाँ पे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करूँगा कि कोई गलत बंदा इस जगह को रूल करे। जिसके बाद हम रे को देख पाते हैं जो सीधा इसके ऊपर हमला करता है और यहाँ पे जो वाइट मैजिक होता है उसका जो इस्तेमाल करता है और इसे ख़त्म कर देता है।
तब
तभी टीना बोलती कि ये स्पेल तुमको रोम्बक ने सिखाई है ना। तो यहाँ पे रे बोलता है कि रे बोलता है कि मुझे पता था कि तुम ये जानती थी कि मैं इस स्पेल का इस्तेमाल कर सकता था, तभी तुमने डुअल के लिए यहाँ पे जो है कुछ भी नहीं बोला और साथ में मुझे जो है चुना डुअल के लिए।
हाँ।
तो टीना कहती कोई प्रॉब्लम नहीं है, वैसे भी तुम जीत चुके हो।
तो
तभी डेमन किंग कहती कि जो बजर्क है वो अब नहीं रहा, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम थर्ड जो ग्रुप है उसके जो यहाँ पे लीडर बन जाओ। तो रे क्या तुम इस ज़िम्मेदारी को लेना चाहोगे और तुम थर्ड ग्रुप के जो कमांडर है वो बनना चाहोगे? ये जो टोटली तुम्हारी मर्जी है, जब तुम बता दोगे तो यहाँ पे हम तुमको बना देंगे। फिर नेक्स्ट सीन में हम यहाँ पे डेमन किंग को देख पाते हैं जो यहाँ महल में खड़ी होती हैं। तभी टीना यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती है कि जो रे है वो जो है मुझे सर्व करता है। तो आखिरकार आपने ये डिसाइड कैसे कर लिया कि वो जो है कमांडर बन सकता है? तभी यहाँ पे डेमन किंग कहती कि तुम भी तो मुझे सर्व करती हो, तब भी तुम एक कमांडर हो। तो यहाँ पे टीना कहती है लेकिन फिर भी रे जो है मेरा है। तभी रे यहाँ पे आ जाता है। तो यहाँ पे डेमन किंग बोलती क्या तुमने चूज़ कर लिया? तो रे बोलता है कि हाँ। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि टीना और रे जा रहे होते हैं। तभी टीना बोलती कि मुझे कुछ समझ नहीं आया कि डेमन किंग जानती कि यहाँ पे तुम एक इंसान हो और फिर भी वो जो है बिल्कुल भी शौक नहीं हुई। तभी यहाँ पे रे बोलते कि तुम अपनी आवाज़ को कम कर सकती हो क्या, यहाँ पे जो बाकी बंदे हैं वो भी जो है सुन सकते हैं। फिर नेक्स्ट सीन में हमें यहाँ पे डेमन किंग और रे की बातें सुनाई जाती हैं, जहाँ पे रे बोलते कि मैंने पहला जो टाउन है उसको जो है बना दिया है, जहाँ पे जो इंसान है और जो डेमन है वो रह सकते हैं। पहले तो मेरे बंदे मान नहीं रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने जो है इसको स्वीकार कर लिया। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते कि यहाँ पे डेमन्स और इंसान शांति से रह रहे हैं और ये खुश हैं। यहाँ पे रे बोलते कि मेरा सपना है कि मैं डेमन्स और इंसान को साथ में लाना चाहता हूँ, और ये बोलते कि मुझे माफ़ कर दीजिएगा, और ये अपना मुखौटा हटा देता है। और रे बोलते कि मैं यहाँ पे जो कमांडर है वो बनने के लिए तैयार हूँ और यहाँ पे मेरा सपना है उसको जो है मुझे पूरा करना है। और अभी जो एलिसिया है वो जो है पहला टाउन है जिसे मैंने यहाँ पे ऐसा बनाया है जहाँ पे इंसान और डेमन साथ में रह सकते हैं। अब दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे comment कीजिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।